अलो फ्रेंड क्या हाल है सुचोछवी था के किचिन में आपका स्षवागत है अब बात्रे आ रहे हैं अब हम बात्रे के लिए बनाते हैं आपके लिए आलू का हईवा यह हमने दो आलू बाल कर रख लिए हैं, अब इनको हम कद्दू कस्मे कस लेते हैं, रागे शुरू करते हैं, यह हम आलू को कस लेते हैं, ताकि गाट ना हो, हाला कि कस है नहीं तब भी काम चल जाता है, कसके और अच्छा प्लेयर हो जाता है, कोई चुटा नहीं है, तोड़ो आलू हमने कसका तयार कर लिए हैं, कढ़ाई हमने गैस जला दी थी, कढ़ाई कर्म हो गई है, और इसमें हम उप डालेंगे घी, तीन चम्मस की हमने इसमें डाल गया है, अब इसमें डालने हैं, आलू, यह हमारे हल्वे कर देखे घरे धरे बदलना शुरू हो गया है, खोड़ा थोड़ा, बुनना शुरू हो गया, जब तक यह बुने तब तक हम दूसरी गैसा लागे, इसमें हम दूद्ध गर्वो हो न रखते हैं, यह देखे हम आदा कब दूद्ध ही डालेंगे, इसमें इसको बालना है और इसमें हम डाल देंगे साथ में चार-पांच केसर की बती हमने डाल दी है जिससे इसका फ्लेवर बहुत यज्छा आजाएगा इसको तक तक हम गर्म करके अलग रख देंगे इसको आप चला लेते हैं इसको जादे देर फोड़ना नहीं होता इसको चलाती ही रहना होता है इसको आप चाहें तो कम घीका भी बना सकते हैं लेकिन हमने थोड़ा सा तीन चम्मस गी लिया है और बड़े बड़े आलू हो तो दो ही आलू भात होते हैं दो लोगों के लिए और अगर थोड़ा छोटी हो तो तीन आलू का फल्ड़ा बनावकते हैं दो लोगों के लिए अराम से बहुत हो जाता है और इसमें भी काफिच फोड़ने लगा है थोड़ा सा इसको और हम त्रस्की करने के लिए थोड़ी देर और हम जिन दीए केसर वाला दूद हमारा तयार हो गया है अब इसमें हम दालेंगे थोड़ी से ड्राइफ रूट्स इसमें स्टाल दी है अजिए इसमें दाल लहे हम काज़ुस और साथ में दाल लहे हम यह जे देह हैं मकाने का और सफ तिल का पाउडर और इलाइसी इसमें हमें डाली हुई है इसको पीस कर हमने रख लिया ता अब हम एसे डाल लहे हैं ऐसे अधिएट दो मिनिट हमने चला दिया इसको और इसमें हम डालेंगे आदा कब दूद हमने लिया था केसर वाला इसमें केसर को बालकर छोड़ दिया था इससे फ्लेवर के लिए बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और जब रखते हैं तो तली हुई चीज खाते हैं तो बड़ा ही इसका तासियर भी थोड़ा बजल जाता है इसमें दूद जरूर डालिए आप चाहें तो मलाई भी डाल सकते हैं इसको ऐसे ही थोड़ी दिर चलाना यह देखे यह हम इसमें डाल ले हैं चीनी चीनी आप सौद की साफ सही रखें अच्छीनी हमने यह कर्वी स्पून के हिसाफ से लगाएं तो हमने चार चम्मच हमने चीनी लीपी और इसमें अब हम डालने हैं मलाई इससे और अच्छा प्ले बरा जाएगा थोड़ी दियर इसको हमने ऐसे ही चलाना होगा ताकि यह गाड़ा हो जाए इसमें बाद में अलग से हम थोड़ी सी लाइची पाउडर और डाल देते हैं अलगा हमारा गाड़ा होने लगा है और यह हेल्थ के हिसाब से जैसे नवराती रिवेत रखते हैं बहुत ही अच्छा रहता है इसको थोड़ा सा दूज और मलाई जो डालते हैं उससे एकदम घी को यह इस तरह से अबजर्ब कर लेता है कि खाने में भी मुह में घी नहीं आता है अ пров आक inference अपने साथे कुछ भी डाल चकते हैं जो भी आप पसंद हो यह जो भी आप डणना चाहें 2 में मतला helpful कि बकर टैर हो गया है कितना नहीं कर लेकर हैं एक हाह इसमें बाल हम बेकर लिक्स पर आणिव जे यह हमारा थोड़िया आप उसमें चाहें कोई भी टाइपुट लगा सकते हैं आपको हमारे ये रेसिपी चैनल को श्ब्सक्राइब जरूर किजिए और लाइक किजिए में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता यह swims में किकि कि आले आपको घ्टल ही भी थे और उत्य पूण intriguing तो तेन के उतना तेश्चा आए मेघा करा अदो जालु में द tepati stop सघ्डास अर्फ़ दो डौलू में चार चम्स उटाया जाढ़ाई जादे मीघा ही तो बुरत